हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं Pt Balram Pandey, हाजिर हूं Aaj Ka Rashifal लेके। बात करेंगे किन राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है और किन राशि वालों को बेहद सावधान रहने की जरूरत है। तो राशि के क्रम में बात करेंगे सबसे पहली राशि मेष। मेष राशि के लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। आज चंद्रमा आपके अष्टम भाव में विचरण करने वाले हैं, जिससे आपको विशेष रूप से अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। पहले से चली आ रही समस्याएं और भी बढ़ सकती हैं और स्वास्थ्य में कुछ गुप्त जन्य तकलीफें हो सकती हैं। बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज मिला जुला रहेगा और स्टूडेंट के लिए आज का दिन संघर्षपूर्ण रहने वाला है। आज विशेषकर अपने वाणी में आपको संयम रखना चाहिए, क्योंकि आपसे कुछ ऐसी बातें निकल सकती हैं जिसकी वजह से वाद विवाद और धन का नुकसान हो सकता है। इसलिए आपको अपने वाणी में कंट्रोल रखना हर जगह बहुत ज़रूरी होगा। वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो जैसे हमने बताया कि स्वास्थ्य का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है और निवेश करने से बचना चाहिए। तो आज का दिन बेहद सावधानीपूर्ण बिताने की ज़रूरत है। आज अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना और अपने वाणी में संयम रखना और घर परिवार के सदस्यों से मिलजुल के रहना, क्योंकि आज घर में कुछ कलह का भी वातावरण हो सकता है। तो घर परिवार के सदस्यों के साथ टाइम बिताएं और खुशी पूर्ण पूरा दिन बिताने की कोशिश करें। अब बात कर लेते हैं वृष राशि की। तो वृष राशि के लोगों के लिए आज का दिन लाभदायक रहेगा, परंतु साथ में कुछ समस्याएं भी आने वाली हैं। आज घर परिवार के सदस्यों का सहयोग प्राप्त होगा और खासकर आज आपको अपने विपरीत का सम्मान करना होगा। वहीं बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज सुखमय रहने वाला है और कोई यदि आप नया कार्य शुरू करना चाहते हैं उसकी शुरुआत आप कर सकते हैं। वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य आज मिला जुला रहने वाला है और स्टूडेंट को मनचाही सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं, परंतु निवेश करते समय आपको सावधानी रखना है। आज कुछ ऑनलाइन फ्रॉडिंग की स्थिति बन सकती है। निवेश तो कर सकते हैं, परंतु यदि ऑनलाइन निवेश कर रहे हैं तो सावधान रहें। बाकी कोई खास समस्या नहीं रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लोगों के लिए आज का दिन कहीं ना कहीं देखा जाए तो जरूरी है कि आप किसी से वाद विवाद ना करें, किसी से लड़ाई झगड़ा ना करें। आज अपने कर्म को मजबूत करें, कर्म करने से पीछे ना हटें।
आज बहुत ज़रूरी होगा कि अपने मन को एकाग्र करने के लिए योग प्राणायाम वगैरह आप करें, जिससे मन एकाग्र रहे, मन भ्रमित ना हो। क्योंकि यदि मन ही हमारा भ्रमित हो, जिससे हम समझ ही नहीं पाते कि हमें कहाँ क्या बोलना चाहिए, कहाँ क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, तो इसकी वजह से सभी कामों में समस्याएं बन सकती हैं। स्वास्थ्य बहुत अच्छा आज नहीं रहेगा। आज स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा और ख़ासकर कोई नींद से संबंधित तकलीफ़ें, नींद ना आना या किसी को ऐसे यदि आप को मानसिक टेंशन की स्थिति पहले से रहती थी, माइग्रेन वगैरह की यदि समस्या पहले से रहती थी, तो उसमें और भी आज समस्या बढ़ने वाली है। स्टूडेंट की बात करें तो स्टूडेंट को आज संघर्ष करना होगा। यदि आप संघर्ष करते हैं तो सफलताएं मिल सकती हैं। वहीं बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा नहीं रहेगा। आज वाद विवाद की स्थिति बन सकती है, तो आपको अपने वाणी में कंट्रोल रखना होगा। वहीं बात करें निवेश की, तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि के लोगों के लिए आज का दिन आकस्मिक लाभ लाने वाला है और खासकर स्टूडेंट के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। यदि आप मैनेजमेंट फील्ड, बैंकिंग सेक्टर या फाइनेंस से जुड़ी हुई पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको विशेष लाभ मिलने वाला है। और यदि आपका काम कोई फाइनेंस से जुड़ा हुआ, बैंक से जुड़ा हुआ रुका हुआ था, वो आज बनता हुआ दिखाई देगा। आज आपको इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है कि आकस्मिक लाभ तो होने वाला है, परंतु समस्याएं भी आकस्मिक आने वाली हैं। तो उन समस्याओं से बचने के लिए आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि लालच नहीं करना है। लाभ तो प्राप्त हो और लाभ आप लें भी, परंतु लालच ना करें। जितना यथार्थ रूप में धन सही तरीके से प्राप्ति हो, वही आपके लिए लाभदायक रहेगा। तो निवेश की यदि बात करें तो निवेश आप कर सकते हैं। तो आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण है आपके लिए, बस इसे अच्छे से बिताने की जरूरत है। अब बात कर लेते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि के लोगों के लिए आज घर के सदस्यों का विशेष रूप से सहयोग मिलेगा। किसी पुराने मित्र से मुलाकात हो सकती है और गाड़ी वाहन में यात्रा करना, अर्थात यदि आपको कोई लंबी यात्रा करने का मौका मिलता है तो वो लाभदायक रहने वाली है। और ख़ासकर यदि आपका कोई काम लोखंड से संबंधित जुड़ा हुआ था या कोई कृषि कार्य आपका नहीं बन रहा था, उसमें समस्याएं आ रही थी, अर्थात यदि आप खेती बाड़ी करते हैं तो आपके लिए आज का दिन विशेष लाभ लाने वाला है।
और पहले से चली आ रही समस्याएं आज दूर होने वाली हैं और आज ऐसा कोई लाभ आपको मिल सकता है, ऐसा कोई मौका मिल सकता है जिससे आने वाले समय तक भी आपको फायदा मिलने वाला होगा। और वही बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन सुखमय रहने वाला है और स्टूडेंट को भी आज मनचाही सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। वही बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में कोई खास समस्या तो नहीं है, परंतु मौसम की बीमारी से आपको बच के रहना होगा। निवेश भी आप कर सकते हैं। तो आज सिंह राशि वालों के लिए दिन बहुत बेहतर है। बस आपको अपने स्वभाव के अनुसार इस बात का ध्यान रखना होगा कि क्रोध नहीं करना है किसी के ऊपर, बेवजह किसी के ऊपर दबाव बनाने की कोशिश नहीं करना है। किसी भी व्यक्ति को छोटा हो बड़ा हो जैसा भी हो, उसे छोटा नहीं समझना है अपने से, क्योंकि किसी के कपड़े से, किसी के शरीर से या किसी के कोई भी विषय को लेके हम उसे जज नहीं कर सकते हैं। पता चला कि हम किसी को बहुत हल्के में ले रहे हैं और वो हम पे भारी हो जाए, तो इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि की। तो कन्या राशि के लोगों के लिए आज का दिन कहीं ना कहीं कहा जाए तो महत्वपूर्ण रहने वाला है। खासकर यदि आप परीक्षा प्रतियोगिता में कोई भाग लिए हैं तो आपको विशेष लाभ मिलने वाला है। आज स्टूडेंट को भी आज सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। आप कोई भी पढ़ाई कर रहे हो तो सभी तरह की पढ़ाई में आपका मन लगने वाला है। और स्टूडेंट को खासकर आज अपने से बड़ों का विशेष सहयोग प्राप्त होने वाला है। और पहले से ऐसे काम जो पड़े हुए थे, अटके हुए थे, बहुत आप प्रयत्न कर रहे थे, नहीं हो रहे थे, तो आज वो होते हुए दिखाई देंगे। और ससुराल पक्ष से कोई यदि अनबन चल रही थी तो आज उसे आप कोशिश कर सकते हैं जिससे ससुराल पक्ष से जो अनबन चल रही थी वो दूर होगी। या आप के साले वगैरह थे उनसे कोई काम अटका हुआ था खासकर, तो उनका भी सहयोग आज मिलने वाला है। और आज तीर, तीर्थ तीर्थ यात्रा करना या कोई आसपास मंदिर हो वहां जाके दर्शन करना विशेष लाभ प्रदान करने वाला है। या कोई आप नया कार्य शुरू करना चाहते हैं तो पहले जाके अपने आसपास जो मंदिर हो, आपके ग्राम देवता जो भी हो, तो उनका आशीर्वाद ले लें, तो आज आपको सफलताएं विशेष रूप से प्राप्त होने वाली हैं। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य बेहतर रहेगा और दाम्पत्य जीवन भी सुखमय रहने वाला है।
और वही देखें निवेश की, तो निवेश भी आप कर सकते हैं, परंतु इस बात का ध्यान रखना कि आपको जल्दबाजी कोई भी काम में नहीं करना है। जल्दबाजी करना आज आपको मुश्किल में डाल सकता है, चाहे स्वास्थ्य के मामले में हो या निवेश करना हो या कहीं कुछ बोलना हो, कुछ भी हो, तो हर काम में अच्छे तरीके से जानने समझने के बाद ही करें। बाकी कोई खास समस्याएं दूसरी नहीं रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि के लोगों के लिए भी आज का दिन बेहतर रहेगा। आज बैंक बैलेंस बढ़ने वाला है। आज आपको आर्थिक पक्ष आपका आज मजबूत रहने वाला है। निवेश आज आप कर सकते हैं। निवेश करना आपके लिए विशेष लाभदायक रहेगा। खासकर यदि कोई प्रॉपर्टी है उसमें निवेश करना, या आपने पहले से निवेश किया है, तो जैसे बहुत लोग पहले से निवेश जैसे शेयर बाजार वगैरह में करके रखते हैं, उनको अचानक लाभ प्राप्त होता है, तो वैसी ही स्थिति आज बनने वाली है। तो आज निवेश आप कर सकते हैं। और वही बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन भी आज बेहतर रिजल्ट लाने वाला। दाम्पत्य जीवन में पहले से चली आ रही समस्याएं, वाद विवाद आज दूर होने वाला है। और स्टूडेंट को भी आज सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं, परंतु आपको भी जल्दबाजी में कोई भी फैसला नहीं लेना है। कभी-कभी क्या होता है कि हमें कोई प्रश्न के उत्तर तो पता होते हैं, परंतु जल्दबाजी में हम कुछ गलत बोल जाते हैं। तो आपको जल्दबाजी, खासकर स्टूडेंट को या जितने भी तुला राशि के लोग हैं, सभी को जल्दबाजी नहीं करना है, खासकर स्टूडेंट को। और बाकी स्वास्थ्य के हिसाब से भी देखें तो आज बेहतर रहेगा, बल्कि पहले से चली आ रही स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं दूर होने वाली हैं। तो आज का दिन बेहद लाभदायक कहा जाए तो सिद्ध होगा। बस आपको जल्दबाजी नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखना है। बाकी कोई खास समस्याएं नहीं रहने वाली हैं। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि के लोगों के लिए आज का दिन यश प्रतिष्ठा बढ़ाने वाला होगा। आज मीटिंग आदि के मध्य में, मित्रों के बीच में आज आपका कद बढ़ने वाला है। हाँ, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि टेंशन ना बनने पाए, क्योंकि अधिक टेंशन करने की वजह से, किसी विषय में अधिक सोचने की वजह से मानसिक टेंशन बनेगा। और जहां पर आपका मान सम्मान हो रहा है, वहीं लोग मन ही मन आप टेंशन की वजह से कुछ ऐसा बोल जाएंगे कि लोग सोचेंगे ये अहंकारी है, है ना। तो आपको इस बात से सचेत रहना होगा, मानसिक टेंशन से जितना हो सके बचे। उसके लिए पूरे दिन को शेड्यूल कर लें, अच्छे से लिस्टिंग कर लें, इसके बाद काम स्टेप बाय स्टेप करते रहें।
और वही बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन मिला जुला रहने वाला है और स्टूडेंट को भी आज थोड़ा संघर्ष करना होगा, थोड़ी आज संघर्ष करने के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। निवेश की बात करें तो निवेश आप कर सकते हैं, परंतु थोड़ी सावधानी भी रखें, क्योंकि जल्दबाजी में निवेश करना बहुत श्रेष्ठ नहीं कहा जाएगा। और यदि कोई नए कार्य की शुरुआत करना चाहते हैं तो उसे भी आप कर सकते हैं। बात कर लेते हैं धनुराशि की। तो धनुराशि के लोगों के लिए आज का दिन मिला जुला रहने वाला है। आज आपको कोई यात्रा का मौका मिल सकता है, परंतु यात्रा में सावधानी रखना बहुत जरूरी होगा। यदि बहुत जरूरी ना हो तो यात्रा ना करें तो ज़्यादा श्रेष्ठ रहेगा। और ख़ासकर कोई लंबे समय से चले आ रहे समस्याएं, लंबे समय से चली आ रही समस्याएं, या ऐसा कोई काम, खासकर कोई फाइनेंस से जुड़ा हुआ कोई काम रुका हुआ था लंबे समय से, या कोई डील रुकी हुई थी, तो उससे आज आपको लाभ प्राप्त होगा, अर्थात रुका हुआ काम आज बन सकता है। वहीं बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज मिल मिला जुला रहेगा, डिपेंड करेगा आपके ऊपर। यदि आप अपने पार्टनर का सम्मान करते हैं, उनको समझते हैं, तो जो छोटे छोटे मनमुटाव या कंफ्यूजन की स्थिति होगी वो दूर हो सकती है। ये स्टूडेंट की बात करें तो ये स्टूडेंट को मानसिक टेंशन से यदि आप बचते हैं तो दिन बेहतर रह सकता है। वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना होगा। आज पेट में अपच की स्थिति या पेट में दर्द वगैरह ऐसी कुछ समस्याएं, पेट जन्य तकलीफें बन सकती हैं, तो आपको अपने खान पान में संयम रखना बेहद जरूरी होगा। वहीं बात कर लेते हैं निवेश की, तो निवेश करना आज बहुत श्रेष्ठ नहीं रहेगा। निवेश ना करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। यदि करना जरूरी हो तो किसी जानकार व्यक्ति की सलाह भी ले लें, आप भी खुद भी जान समझ लें, अच्छे से रिसर्च कर लें, और जब आपको संतुष्टि हो जाए कि हाँ निवेश करना सेफ है, कोई समस्या बाधा नहीं है, तो फिर निवेश कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के लोगों के लिए भी आज के दिन कहा जाए तो कहीं ना कहीं कंफ्यूजन की स्थिति पैदा हो सकती है, जो कि आज आपको अचानक लाभ भी प्राप्त होने वाला है, परंतु आपको भ्रम की स्थिति पैदा हो सकती है, जिससे आज आपको अच्छे अच्छे मौके मिलेंगे, परंतु हो सकता है कि आप मौका चूक जाए। तो बेहद सचेत रहना होगा आपको कि जो भी आपको मौका मिले उसका पूर्ण लाभ आप ले सके। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन आज सुखमय रहेगा और स्टूडेंट को भी आज मेहनत के अनुसार जितनी आप मेहनत करेंगे, जितनी पढ़ाई करेंगे, उतना ही रिजल्ट मिलने वाला है। तो पढ़ाई करने में, मेहनत करने में पीछे ना हटे। वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य की कोई समस्या नहीं रहने वाली है।
हाँ, थोड़ी बहुत कोई सर्दी जुकाम वगैरह की हो जाए, परंतु फिर भी वो दिन के उत्तरार्ध आते आते हल हो जाएगा। और वहीं बात करें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं, परंतु सचेत रहे, सचेत होके निवेश करें। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि के लोगों के लिए आज का दिन कहा जाए तो जरूरी होगा कि आप सचेत रहें। पूरे दिन में जो भी आपको काम करना है उसमें सचेत रहना है। आज किसी से बात विवाद करना या कोई यात्रा करना बहुत श्रेष्ठ आपके लिए नहीं रहने वाली है। खासकर अपने माता-पिता के स्वास्थ्य का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए और घर परिवार के सदस्यों का भी स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। और विशेष बात यह भी आपको ध्यान में रखना चाहिए कि किसी से अपनी बातें शेयर ना करें, चाहे वो आपको, आपको कोई विश्वास पात्र मित्र ही क्यों ना हो, फिर भी अपनी बातें अपने तक ही रखें, अपने राज अपने तक ही रखें। किसी को शेयर करने से लोग इसका फायदा उठा सकते हैं आपको नुकसान पहुंचाने के लिए। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो मिला जुला रहने वाला है और ये स्टूडेंट को भी आज थोड़ा संघर्ष करना पड़ सकता है, परंतु अच्छी बात यह है यदि आप मेहनत करने से पीछे नहीं हटते, लगन से पढ़ाई करते हैं तो अंतोगत सफलताएं प्राप्त हो सकती हैं। निवेश की बात करें तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। हाँ, परंतु दिन के उत्तरार्ध में कोई सही समय यदि आपको लगता है, उचित लगता है, रिसर्च करने के बाद छोटा निवेश कर सकते हैं, परंतु बहुत अच्छे से जानने समझने के बाद ही निवेश करें। अब बात कर लेते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लोगों के लिए भी बहुत जरूरी होगा कि आज आपको इस बात का ध्यान रखना है कि किसी को अपनी बातें शेयर नहीं करना है और कोई यदि आपसे कोई बात शेयर कर रहा है तो उसकी बातें दूसरे से शेयर नहीं करना है। हो सकता है ऐसे कुछ लोग हों जो आपके ऊपर विश्वास करते हों और आपको अपनी बात शेयर करें। तो यदि कोई अपनी बात, अपनी इज्जत आपके हाथ में दे रहा है तो उसकी रक्षा करना, उसकी इज्जत बचाना आपका काम है। तो इसलिए किसी की बातें किसी से शेयर करना, नारदगिरी करना कहीं ना कहीं मुश्किल में डाल सकता है। और वैसे भी मीन राशि के लोग के मन में कोई बात पचती नहीं है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की। तो दाम्पत्य जीवन आज मिला जुला रहने वाला है। हाँ, दिन के उत्तरार्ध में कुछ वाद विवाद की स्थिति भी पैदा हो सकती है, तो आपको सावधान रहना होगा। वहीं बात करें स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट यदि आज मेहनत करते हैं तो सफलताएं प्राप्त होंगी। निवेश की बात करें तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए।
हाँ, दिन के उत्तरार्ध में आप निवेश कर सकते हैं, परंतु जानकार जानकार व्यक्ति की सलाह लेने के बाद ही निवेश करें। तो मीन राशि वालों के लिए आज का मूल मंत्र यही रहेगा कि जो भी काम करें तो कंफ्यूज ना हो और अपनी बातें या किसी ने बताया तो उसकी बातें किसी को शेयर ना करें। पहले से यदि आप कोई काम कर रहे हैं तो उसे ही करते रहें, बल्कि उसको और भी बेहतर ढंग से प्रोफेशनल तरीके से करने की कोशिश करें, वो ज़्यादा श्रेष्ठ रहेगा। या भविष्य में आप कुछ काम करना चाहते हो उसकी प्लानिंग कर लें आज, वो ज़्यादा श्रेष्ठ लाभ देने वाला होगा। तो दर्शकों, ये रहा मेष राशि से लेके मीन राशि तक का Aaj Ka Rashifal.